हाई फ्रेंड विलकम टू माई चैनल एसके सोनू टेक वर्ड कैसे है फ्रेंड उमीद है मस्त होंगे ब्यस्त होंगे फ्रेंड जेपी उनिवर्सिटी छफरा असनातक पार 3 परिछा फरम भरने का डेट बढ़ेगा या नहीं असनातक पार 1 मार्क सिट सुधार कर कॉलेज में भेजा गया चलिए क्या कुछ अपडेट निकल कर आई है जेपी उनिवर्सिटी से चलिए हम आपको बताते हैं देखी प्रेंड आप यहां पर सबसे पहले देख लिए दैनिक भासकर का यह रिपोर्ट है छपरा 25 पांच 22 का यह रिपोर्ट है इसमें आप देख पा रहे है 25 मई पार्थरी परिच्छा फर्म भड़ने की अंतिम्ति थी जेपी इस विद्यालाई ने कोलेजों से कहा लेकर जाए मार्क सीट इसमें क्या कुछ बताया गया है असनातक की अस्पेसल पर च्छका सुधारा गया मार्क सीट त्यार यहां पर आप सब देख सकते हैं क्या मेसील्ड सुधार किया गया मार्क सीट वीद्यालाय को प्राफ्ट हो गया है जेपी विद्याला के प्रिच्छनियंतरख पर फेसर अनिल पुमार सिंग ने इस संबंध में सभी कालेज인 के परचार से अपने यहां के छात्रों का सुधार किया गया मार्क्षीट 20 विद्याले से अब लम प्राप्त कर अपने कॉलेज के छात्रों के बीच उसका अबितरन सुनिशित कराने को कहा है आपको बता दू कि बड़ी संख्या में असना तक पार्ट वन अस्पेसल एक्जाम में सामिल छात्रों का रियल्ट में गरबारी मिला था जिसमें पास एस्टुएंट को फेल करने समेथ कई अंटूटिया भी मिली थी रियल्ट गरबार रहने से फिरिद छात्र फाइनल एर का प्रिच्छा फर्म नहीं भर पा रहे थे इसको लेकर 20 विद्याले में लगतार विभीन छात्र संगठनों दोरा हो हंगामा किया जा रहा था बहराल मार्क्षीट मिलने के बाद भी बली संख्या में छात्रों के प्रिच्छा फर्म भरने से बंचीत रह जाने किया संगा जदाई जा रही है इसकी बजाहिया है कि 20 विद्याले पर सासने असना तक फाइनल एर प्रिच्छा दोर एकिस के परपत भरने किती थी 25 मई नि को कहा है ऐसे में सवाल यह उठ रहा है कि 24 मई को कॉलेज को 20 विद्याले से मार्क्षीट प्राप्त होगा तो वह अगले दी 25 मई को छात्रों को उपलद कराने में कहां तक सफल हो सकेगा देखे प्रेंट आपको एक बहुत ही बरी बात बता दूं कि जो आपका पुदार हुआ है कि नहीं हुआ है देखे एक बात बता दूं जहां तक बात रही है सना तक पाठर सेसर अठारे एकिस और अस्पेसर परचादोरे किसकी परिशापन भरने को लेकर तो इसकी अभी डेट बराने को लेकर कोई अफिस्यल नोटिफिकेशन नहीं आई है सब्सक्राइब करके घंटी को दा बादे वीडियों को जादा सेयर करें ताकि आपके फ्रेंड को भी से लाव मिल सके फ्रेंड भी मिलेंगे एक नहीं जनकारी के साथ तब तक के लिए जय हिंद